आज हम स्टार्ट करने वाले हैं DOUBLE INTEGRATION METHOD, ठीक है। डबल इंटीग्रेशन स्टार्ट करने से पहले आपको बता देता हूँ, इससे पहले वाले क्लास में मैंने क्या बताया था आपको कि भाई SLOPE DEFLECTION का फॉर्मूला कहाँ से आया, जो फॉर्मूला है उसी फॉर्मूले को हम क्या बोलते हैं, DOUBLE INTEGRATION METHOD। फॉर्मूला क्या देखो, m upon E I is equals to double differentiation of d y by d x square. याद रखने के लिए हम कैसे याद रखते हैं, इसको हम याद रखते हैं m x is equals to E I double differentiation of d y upon d x square, ठीक है। तो यहां पर क्या पता चला हमको, DOUBLE INTEGRATION METHOD, इसमें हमको ये फॉर्मूला यूज करना पड़ेगा। देखो DOUBLE INTEGRATION METHOD ना एक मेथड है जिसमें हमको क्या पता चलता है कि भाई SLOPE AND DEFLECTION कैसे निकाला जाता है। टोटल ऐसा चार पांच मेथड है, कौन कौन से मेथड है वो जैसे जैसे टाइम आएगा मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। एग्जाम पर्सपेक्टिव व्यू से वो भी इंपॉर्टेंट है कि भाई कौन कौन सा मेथड होता है, तो चलो बता ही देता हूँ क्या होता है। सबसे पहला मेथड होता है आपका DOUBLE INTEGRATION METHOD, इसके बाद आता है मैकॉलेस मेथड, मैकॉलेस के बाद आता है moment area method, moment area के बाद आता है conjugate beam method, conjugate beam के बाद आएगा आपका स्ट्रेन एनर्जी मेथड। तो लाइन से हम सब मेथड देखेंगे, ठीक है, इसको कैसे सॉल्व किया जाता है। फिलहाल के लिए डबल इंटीग्रेशन और मैकॉलेस, मैकॉलेस जो है वो डबल इंटीग्रेशन का विकसित रूप है। इसमें खाली बेसिक फॉर्मूला जो अपन पढ़ते हैं, जैसे बेंडिंग SHEAR FORCE डायग्राम जो मैंने बताया आपको, उसमें मैंने क्या बताया, अभी खाली उसमें मैंने चार कंडीशन बताया था जो सबसे बेसिक होता है, ठीक है। वो चार कंडीशन को अपन सॉल्व करेंगे बस, ठीक है। वो डबल इंटीग्रेशन पे सॉल्व करते हैं। अगर इससे ज्यादा क्वेश्चन बड़ा आता है, बीम चेंज हो जाता है, तो उस कंडीशन हम क्या यूज करेंगे आपका मैकॉलेस मेथड, ठीक है। तो चलो सॉल्व करके देखते हैं कैसे बनेगा। क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक साइन कन्वेंशन बता देता हूं। मान के चलो यहां पर कोई एक ऐसा बीम है, सेक्शन मैंने ऐसा काटा, सेक्शन काटने पे अगर मैं इस डायरेक्शन से देखूंगा तो mx का डायरेक्शन मैं ऐसा रखूंगा, अगर मैं यहां से देखता हूं x को, और वहीं मैं x को इस डायरेक्शन से देखूंगा तो mx का डायरेक्शन मैं ऐसा रखूंगा, ठीक है। और ये दोनों कंडीशन में mx की वैल्यू जो होगी ठीक है, वो क्या होगी, पॉजिटिव होगी। ठीक है, ये साइन कन्वेंशन मैं फॉलो करते हुए चलता हूं, आप भी इसको सब फॉलो करके चलना। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन वन क्या बोलता है कि मान के चलो कि एक कैंटिलीवर है। इस कैंटिलीवर कंडीशन में यहां पर मैंने क्या किया, एक बीम लगा दिया, एक सपोर्ट सॉरी एक लोड लगा दिया, जो कि क्या आपका W किलो न्यूटन, ये A है, ये B है। मैंने जब bending moment shear force diagram पढ़ाया था उसके इंट्रोडक्शन में मैंने बता दिया है इसका एंड कंडीशन कैसे निकाला जाता है, आप उसका वीडियो जाके देख सकते हैं। तो ये कैसा है, ये ऐसा जा करके ऐसा बेंड होगा। ठीक है, तो यहां से यहां तक का जो डिस्टेंस आएगा, इस डिस्टेंस को मैं क्या बोलूंगा, वाई मैक्स। मैंने क्या बताया था, जब फिक्स होता है और फ्री होता है तो फ्री एंड से अपन कंसिडर करेंगे, तो इससे कंसिडर करेंगे तो x की वैल्यू यहां पर क्या होगी, जीरो, और यहां क्या हो जाएगी, x की वैल्यू क्या हो जाएगी आपकी L। इतना मैंने आपको SLOPE AND DEFLECTION के यूनिट पे जब मैंने बताया था bending moment shear force diagram पे तो बता दिया था। ठीक है, जहां पर m को हम mx बोल रहे हैं और mx क्या है आप समझिएगा। मैं क्या बताया, जब मैं इस साइड से देखूंगा, यहां से देखूंगा तो ये फॉलो करूंगा, जब इस साइड से देखूंगा तो ये फॉलो करूंगा। तो इस साइड से अगर कंसिडर करूंगा तो फिक्स कंसिडर करना पड़ेगा, जो कि थोड़ा कचड़ा हो सकता है। तो इसको समझने के लिए मैंने क्या कर दिया, मैंने ये ए बोल रहा हूं इसको, यहाँ लोड लग रहा है W, मैं एम एक्स डायरेक्शन ऐसा रखा हूं, इसका मतलब यहां से यहां तक क्या हो गया आपका x। ठीक है, ये इसको अगर मैं सॉल्व करता हूं तो देखो हाथ यहां रखूंगा, ये mx की वैल्यू है, तो ये ऐसा घूम रहा है क्लॉकवाइज, ये भी क्लॉकवाइज घूम रहा है W इंटू एक्स, तो ये दोनों सेम डायरेक्शन पे जा रहा है। तो लिखने का तरीका क्या होता है, W into X is equal to zero. ठीक है, मगर मैं ऐसा नहीं लिखता, मैं क्या करता हूं, सेम डायरेक्शन को सीधा is equal to minus W X कर देता हूं। ठीक है, तो इससे फायदा क्या होता है, टाइम बचता है। ठीक है, सेम डायरेक्शन पे मूव कर रहा है तो अपोजिट डायरेक्शन पे आके माइनस हो जाएगा। अब ये इक्वेशन मालूम है तो इस इक्वेशन हम पुट कर देंगे कि भाई m x is equal to क्या आ गया आपका, E I double integration of sorry double differentiation of d y by d x square. इसके बाद यहां पर क्या करना है, इस वैल्यू को पुट कर देना है। अब देखो यहां पर मेरे को तो y की वैल्यू चाहिए और SLOPE और DEFLECTION की वैल्यू चाहिए, तो इसको मैं इस साइड ले आता हूं। इसको लिखने के लिए मैं कैसे लिख सकता हूं, देखो इसको मैं यहां लिख सकता हूं ऐसा, ठीक है, मतलब ये इस फॉर्म पे लिख सकता, ये क्या हो जाएगा आपका M X upon E I. यहां पर देखो एम एक्स की वैल्यू क्या लिखूंगा मैं, minus W into X upon E I. ठीक है, अब ये थोड़ा कंफ्यूज करेगा तो ई आई कांस्टेंट है ना, इसको मैं यहीं पर लिख लेता हूँ। ठीक है, तो मैं क्या लिख रहा हूँ, लिखने का प्रेजेंटेशन पे ध्यान देना। मैं क्या कर रहा हूँ, ई आई यहां लिख दिया और इसको क्या लिखा हूं, ठीक है, is equals to minus W into X. ठीक है, या तो आप डायरेक्ट इससे उतार लो या तो इसको एज it is यहां उतार लो। अब इसको मेरे को क्या करना है, दो बार इंटीग्रेट करना है। तो क्या करूंगा, ऑन इंटीग्रेटिंग, इंटीग्रेशन करने से क्या मिलेगा मुझे, ये वैल्यू क्या हो जाएगा आपका ई आई, ये क्या हो जाएगा D Y by D X, और D Y by D X को क्या बोलते हैं हम, SLOPE. ठीक है, तो इसमें ये माइनस तो माइनस होगा, डब्ल्यू तो कांस्टेंट है। अब एक्स का स्क्वायर हो जाएगा इंटीग्रेशन के बाद, अपॉन में क्या आएगा टू। क्योंकि यहां पर हम इंटीग्रेट कर रहे हैं तो यहां पर एक कांस्टेंट आएगा जिसको हम क्या बोलेंगे सी वन। ये क्या हुआ आपका SLOPE इक्वेशन। सिमिलरली यहां फिर से एक बार इंटीग्रेट करूंगा तो क्या लिखूंगा, ई आई इंटू वाई, ठीक है, इज इक्वल्स टू, इसको ब्रैकेट में रख लेते हैं, is equals to minus W X का क्यूब, मतलब क्या हो गया ये एक्स का क्यूब डिवाइड बाई थ्री, टू तो ऑलरेडी है तो क्या लिख सकता हूं मैं इसको six plus C one into X plus एक और कांस्टेंट आएगा तो सी टू आएगा, इसको क्या बोलूंगा मैं, DEFLECTION इक्वेशन। ठीक है, बड़े ध्यान से समझना, मेरे को SLOPE इक्वेशन मिल गया और DEFLECTION इक्वेशन मिल गया, मगर सी वन सी टू का वैल्यू पता है क्या? नहीं। तो सी वन सी टू का वैल्यू कैसे निकालेंगे, एंड कंडीशंस। जब मैं बेंडिंग SHEAR FORCE डायग्राम पढ़ाया था तब बता दिया था एंड कंडीशन कैसे निकालते हैं। तो ये किस तरीके का बीम है, CANTILEVER BEAM है। तो कैंटिलीवर कंडीशन में तो मैं क्या करूंगा, यहां पर एंड कंडीशन लिखूंगा।
देखो जब मैं एंड कंडीशन की बात करता हूं तो यहां पर क्या है, x की वैल्यू जीरो है और यहां पर क्या है, x की वैल्यू l है। इस जगह पे y की वैल्यू क्या है, जीरो है, और साथ ही साथ SLOPE की वैल्यू भी क्या है, जीरो है। ठीक है, कैसे पता चला, क्योंकि ये नीचे नहीं जा रहा है और यहाँ टेंजेंट बनाने से सेम लाइन पे ही आ रहा है। ठीक है, और यहाँ y की वैल्यू मैक्सिमम है और SLOPE की वैल्यू भी क्या है आपकी, मैक्सिमम है। यहां से एक टेंजेंट बनेगा तो ये क्या है आपका, थीटा मैक्स आएगा और ये सेम थीटा मैक्स कहलाएगा। ठीक है, तो अब क्या करना है, हमको मैक्सिमम वैल्यू से कोई लेना देना नहीं है क्योंकि हमको जीरो वैल्यू से ही पता चलेगा कि भाई वैल्यू कैसे आना चाहिए। तो x is equals to L, y is equals to zero, x is equals to L, dy by dy by d x is equals to zero, क्योंकि थीटा को अपन क्या बोलते हैं, dy by d x. तो फर्स्ट इक्वेशन मान लो, इस इक्वेशन को मैं मान लेता हूं फर्स्ट और इस इक्वेशन को मैं मान लेता हूं सेकंड। ठीक है, तो इस इक्वेशन में क्या बोल रहा है कि भाई फर्स्ट इक्वेशन में क्या बोल रहा है, at x is equals to L, क्या मान के चलो dy by D x, जिसको क्या बोलते हैं थीटा, ये क्या होगा आपका जीरो होगा। तो इस केस में मतलब अगर मैं इस इक्वेशन में पुट करता हूं, ठीक है, इस इक्वेशन में पुट करता हूं, इक्वेशन नंबर वन पे पुट करता हूं, तो क्या मिलेगा देखो मेरे को, मुझे मिलेगा कि भाई यहां पर इसकी वैल्यू तो जीरो लिख दूंगा तो ये पूरा क्या हो गया, zero is equals to minus W, x की वैल्यू क्या रखने बोला है, L, L square by two plus C one, इससे सी वन की वैल्यू कितनी निकली, W L square by two. अब क्या करना है, सेकेंड इक्वेशन पर पुट करूंगा, at x is equals to L क्या होगा, y की वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो। ठीक है, अब मेरे को c1 की वैल्यू तो पता है, ठीक है, मेरे को c1 की वैल्यू तो पता है, तो मैं as it is second equation में पुट कर दूंगा। क्या बोल रहा है, y की वैल्यू जीरो, मतलब इसको अगर मैं जीरो करता हूं तो x की वैल्यू क्या लिखने बोल रहा है, L। तो यहां क्या कर दिया, zero is equals to minus x की वैल्यू L लिखने बोला है, W L का क्यूब बाई सिक्स, यहां प्लस वैल्यू आया तो प्लस W L का स्क्वायर, यहां L है, x की जगह क्या लिखूंगा, L लिखना है क्योंकि यहां पर बोल रहा है, अपॉन टू प्लस सी टू। इसको सॉल्व करने से क्या आएगा देखो, यहां पर एल क्यूब आ गया, मतलब सेम है और सही है, इसको मेरे को माइनस करना है। तो अगर मैं six inverse minus two inverse करता हूं तो क्या मिलता है देखो, one by three minus one by three. तो माइनस वन बाई थ्री की अगर मैं बात करूं तो यहां पर क्या है, इसका वैल्यू क्या आएगा, C two is equal to minus W L cube by three. ठीक है, तो हमारा अब काम कंप्लीट हो गया। देखो क्वेश्चन में कुछ भी पूछेगा हमको यहां तक तो सॉल्व करना ही होता है। अब मान के चलो क्वेश्चन में पूछ दिया कि भाई वाई मैक्स और थीटा मैक्स का वैल्यू बताओ, तो ये कब बता सकते हैं, जब x की वैल्यू जीरो होगा तब ये दोनों वैल्यू ऑकर करेगा। तो पहले थीटा मैक्सिमम निकालना है, तो थीटा मैक्सिमम कब आएगा, जब व्हेन x की वैल्यू क्या हो, जीरो हो। ठीक है, अब इस इक्वेशन में c1 की वैल्यू पुट कर देना, इस इक्वेशन में c1 और c2 की वैल्यू पुट कर देंगे तो ये SLOPE इक्वेशन और ये DEFLECTION इक्वेशन बन जाएगा। मैं डायरेक्ट इसी में सॉल्व करके दिखा देता हूं कैसे बनेगा। मेरे को SLOPE की वैल्यू चाहिए क्या, जीरो, तो मैं इस इक्वेशन में डालूंगा तो यहां पर देखो क्या निकलेगा, ई आई, यहां पर d y by d x लिख रहा हूं। ठीक है, यहां पर या तो x is equal to zero लिख सकते हो आप, या तो सीधा थीटा मैक्स लिख सकते हो। ठीक है, थीटा मैक्स या तो d y by d x का मैक्सिमम वैल्यू। ठीक है, तो इसकी वैल्यू कितनी आएगी देखो, यहां पर x वैल्यू जीरो रखना है तो क्या बच गया, c1 बचा, तो वैल्यू क्या आएगा c1, और तो कुछ नहीं आएगा। c1 की वैल्यू कितनी आई थी, W L square by two. मेरे को अगर इसका वैल्यू चाहिए तो मतलब थीटा मैक्स की वैल्यू चाहिए तो मैं क्या करूंगा, इसको यहां नीचे ले आऊंगा, तो क्या लिख सकता हूं, W L square by two E I. अब मान लो मेरे को वाई मैक्स की वैल्यू चाहिए, तो वाई मैक्स की बात करूं मैं अगर, देखो अगर वाई मैक्स की वैल्यू चाहिए तब भी क्या करना पड़ेगा, एक्स की वैल्यू क्या करना है, जीरो लेना है। तो यहां पर अगर मान के चलो कि मैं वाई मैक्स बोलता हूं तो यहां पर एक्स वैल्यू क्या होगी, जीरो। तो इस इक्वेशन में पुट करना है, जहां पर सी वन की वैल्यू क्या है ये, और सी टू की वैल्यू क्या है आपकी ये। देखो डब्बे में रखने से फायदा क्या होता है कि भले मैं थोड़ा सा सब आसपास लिखा हूं, मगर डब्बे में क्या रख, रख रहे हैं तो क्या इजीली पता चल जा रहा है कि कहां पर है वैल्यू। तो इस इक्वेशन में क्या करना है मेरे को, ई आई, यहां पर वाई मैक्स करना है, तो क्या हो गया वाई मैक्स। ये वाई मैक्स कब होगा, जब थीटा की वैल्यू क्या हो जाए आपकी, सॉरी जब एक्स वैल्यू क्या हो जाए जीरो, ठीक है। तो एक्स वैल्यू जीरो मतलब यहां पर ये एक्स आ गया, ये भी जीरो हो गया, ये भी जीरो हो जाएगा क्योंकि सी वन के साथ है। तो क्या लिखूंगा, zero plus zero plus C two. अब यहां सी टू की बात करूं तो सी टू की वैल्यू कितना निकला, minus W L cube by three. यहां से ये तो पूरा टर्म गायब हो गया, ये टर्म ही जीरो हो गया, ये भी टर्म कट गया, इक्वल टू जीरो, ठीक है। तो इसको मैं यहां ले आऊंगा तो क्या लिख सकता हूं, Y max is equals to क्या लिखूंगा, माइनस डब्ल्यू एल का cube upon three E I, ठीक है। जहां पर निगेटिव साइन क्या इंडिकेट कर रहा है, यहां निगेटिव साइन ये इंडिकेट कर रहा है कि जो DEFLECTION है, जो DEFLECTION है वो क्या आपका डाउनवर्ड है, ठीक है। तो ये इसका कंप्लीट आंसर हुआ, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं आपको ये समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्लास में हम नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे, ठीक है। Thank you.